विकास दुबे इनकाउंटर को डेढ़ साल हो गया है, लेकिन ऋचा दुबे, जो विकास दुबे की पत्नी है, वो पिछले एक साल से डेथ सर्टिफिकेट को लेकर घूम रही हैं, लेकिन अभी तक नहीं मिला है। उनका आरोप है कि प्रशासन और शासन मिलकर डेथ सर्टिफिकेट बनने नहीं दे रहा है। हम पूछते हैं उनसे, साथ में मौजूद है ऋचा जी। ऋचा जी, आप जितना समय हो गया है, कितने समय से आप डेथ सर्टिफिकेट की मांग कर रही हैं और क्या वजह है जो नहीं मिल?
देखिए, ये मेरे साथ ये माइंड गेम हो रहा है कि हम लोग को बन बन भटकाया जा रहा है। हम जब दाह संस्कार गृह गए गए वहाँ से हमने उनसे कहा कि भैया हमको एक आप डुप्लीकेट ही बना के दे दो कि उसकी एक कार्बन कॉपी हो जो दिखा तो उन्होंने कहा नहीं मैडम, ये बहुत हाइट का मामला है और ये डायरेक्ट ऊपर के आदेश हैं कि हम आपको ऐसा नहीं कर सकते और ना ही दे सकते हैं। फिर मैं वहाँ से, उन्होंने बोला कि आप हेलट जाइए। फिर मैं हेलट भाग के गई, फिर मैं मर्चरी गई जहाँ पर पोस्टमार्टम वगैरह होता है, वहाँ पर दो तीन बंदे मिले, उन्होंने आ, मेरी पर्ची ली और देखा उसमें विकास के पिताजी का नाम गलत था, तो उन्होंने देखा, बोले नहीं मैडम ये बहुत हाइप का मामला है। उन्होंने मेरे हाथ जोड़े कि मैडम ये YOGI आदित्यनाथ का सीधे मामला है, मैं इसमें हाथ डालूँगा, हम गरीबों की नौकरी चली जाएगी। तो मैं बहुत निराश भी हुई। फिर उन्होंने कहा आप सीएमओ के पास जाइए। एक अप्लीकेशन ली मैंने, सीएमओ को लिखी, जो कि वो कौन सा हॉस्पिटल है, अरे हाँ नहीं नहीं हेलट नहीं, वो नाम मैं दिमाग से, अरे हुरसला हॉस्पिटल में जहाँ सीएमओ सर बैठते हैं, वहाँ पर मैं गई, वहाँ पर बंदे मिले। मैं कम से कम डेढ़ से दो घंटा वहाँ सीएमओ ऑफिस के पास बैठी रही। तो उन्होंने कहा कि मैडम आप जो भी एप्लीकेशन लाई हैं वो आप हमको दे दीजिए। मैंने वहाँ पर जाके एप्लीकेशन दी, तो मैंने कहा भैया कोई रिसीविंग? बोले मैडम नहीं, वो सब चुपचाप सब आपका काम हो जाएगा, क्योंकि मामला बहुत हाइट का है, क्योंकि इसमें सीधे आप शासन आपकी विरोध कर रहा है, शासन और प्रशासन।
किस चीज़ के लिए आप जा रही थी लगातार?
ये सिर्फ विकास के डेथ सर्टिफिकेट के लिए मैं दौड़ रही थी। फिर मैंने वहाँ जाके दिया, फिर वहाँ से भी पता चला और हेलेट से भी पता चला कि आप सचेंडी थाने में जाइए। फिर मैं सचेंडी थाने भी गई, मेरे अभिवक्ता साथ में थे, मैं गाड़ी में बैठी रही, अभिवक्ता गए, वहाँ पर भी जो भी उन्होंने दिया वहाँ से भी कोई रिसीविंग नहीं। मैं चौपुर थाने में भी मेरे अभिवक्ता दो लोग गए, वहाँ पर भी आया, वहाँ से भी कुछ नहीं हमको मिला। मतलब ये मान के चलिए, मैं ये इस तरीके से मैं कितने बार यहाँ लखनऊ से एक अकेली औरत जो सिंगल पेरेंट्स हो के बरबर मैं भटक रही हूँ, मुझे कोई कुछ भी नहीं दे रहा है। और ये मैंने विकास के मरने के डेढ़ महीने बाद से ये प्रतिक्रिया शुरू कर दी। उसमें एक चीज़ मेरे साथ ये अच्छी हुई कि जब मैं विकास की अस्थियाँ लेने पहुँची तो मैंने उन जो बंदे थे अस्थियाँ देने वाले, मैंने कहा मैं कैसे पहचानूँ ये vikas dubey की अस्थियाँ? तो बोले मैडम मेरे पास एक प्रूफ है, यदि आप पहचान लो तो आप पहचान लो, क्योंकि वो आपके पति का है। तो मैंने कहा क्या ऐसा है, दिखाओ। उसने उस अस्थियों में विकास के पैर की रॉड दिखाई, तो मैं बहुत खुश हुई। उन बंदों को पैसे भी दिए मैंने कि बेटा लो, तुमने बहुत बड़ा मेरा काम किया, क्योंकि ये आगे मेरे पास बहुत बड़ा एविडेंस है विकास की इनकाउंटर को लेके कि इतनी जल्दी जल्दी में सारा सिनेरियो हुआ कि वो ये भी भूल गए कि उन्हें रॉड तो हटा देनी चाहिए थी कि फैमिली के पास तो रॉड ना पाती।
लेकिन अगर नगर निगम की माने तो उनका कहना है कि जो घटना का स्थल है वो सचेंडी था, दूसरी जगह था, और आपको जो मांग करनी चाहिए वो वहाँ के एसडीएम से करनी चाहिए। और साफ तौर से जब एसडीएम से बात की वहाँ के, तो कहा गया कि अभी तक आपने कोई अप्लाई ही नहीं किया है किसी तरीके के, ना ही कोई वारिस वहाँ पर गया है विकास दुबे का जो एप्लीकेशंस दे। तो ऐसी स्थिति में प्रशासन तो पूरी तरीके से डिनाई कर रहा है।
देखिए, शासन और प्रशासन वो दोनों एक है। मैं कहीं भी जाऊं, चाहे मैं सचेंडी थाने जाऊं, चाहे मैं किसी एसडीएम के पास जाऊं, या मैं किसी, मुझे गेट के बाहर से ही भगा दिया जाता है। मेरी एप्लीकेशन ली जाती है पर मुझे रिसीविंग नहीं दी जाती है। तब मैंने दो ये बड़े अधिकारियों को कानपुर में आ, ये रजिस्ट्री करी, जिससे मेरे पास एक एविडेंस रहे। मेरे से लिया तो बहुत प्यार से जाता है, मगर वहाँ से कोई मुझे रिसीविंग नहीं मिलती। और भैया, मुझे सरकार या शासन प्रशासन को झूठ लगाने में क्या फ़ायदा है? यदि मेरा मेरे पति का डेथ सर्टिफिकेट मिल जाए मुझको, तो मैं ये सब क्यों करूँगी, ये पहले बताइए।
तो आपका क्या मतलब है कि शासन प्रशासन झूठ बोल रहा है, आप कागज़ दे रही हैं लगातार, इसके बावजूद झूठ बोल रहा है?
हाँ बिल्कुल बिल्कुल मेरे साथ खेल हो रहा है। मुझको एक किसी चीज़ में, एक चीज़ में मुझको फंसाए रखना चाहते हैं कि ये बस उससे आगे ना बढ़ पाए, ये वहाँ दौड़ के चली जाए, वो वहाँ दौड़ के चली, सिर्फ मुझे भैया दौड़ाया जा रहा।
ऐसा ऐसा क्यों क्यों कर रहे हैं?
ये ये ब्राह्मण होने की सज़ा मिल रही है हमको, क्योंकि हम ब्राह्मण हैं।
देखिए,
ये हम ब्राह्मणों की, ब्राह्मण होने की सज़ा मिल रही है कि हम ब्राह्मण हैं और हमको दौड़ाया जा रहा है और परेशान किया जा रहा है।
आप क्या चाहती हैं, आप क्यों, आप मैं प्रेस कॉन्फ्रेंस भी कर रही हैं लगातार, बात भी क्या चाहती हैं?
मैं चाहती हूँ शासन प्रशासन मेरे पति का डेथ सर्टिफिकेट मुझे बनवा के दे। मैंने इस डेथ सर्टिफिकेट के लिए मैं इतना दौड़ी, इतना भागी और इतना मेरा पैसा खर्चा हुआ, उसके बावजूद नहीं मिला। अब मैं घर बैठ के मैं चाहती हूँ कि मुझको बनवा के मेरे घर पे डेथ सर्टिफिकेट दिया जाए। अब ये मेरी जिद है, क्योंकि मैं दौड़ दौड़ के हार चुकी हूँ, कोई भी नहीं मेरी सुन रहा। आज मैंने आज तक की एक न्यूज़ में पढ़ा, सुबेरे सुबेरे आया कि ऋचा दुबे जो हम लोगों पे इल्ज़ाम लगा रही हैं ये गलत है। क्यों किसी पे कोई इल्ज़ाम लगाएगा? हमारे पड़ोसी नहीं लगा देते हैं सीएमओ पे इल्ज़ाम, क्योंकि जो किसी के साथ गलत होता है तभी तो इंसान अपना मुंह खोलता है।
जी। अ, यानी कि आप कहने का मतलब है कहीं ना कहीं आप दे रही कागजात, उसके बावजूद भी आप रिसीविंग नहीं जा रही।
हमको रिसीविंग ही नहीं मिलती है।
अ, एक इसके अलावा भी हम बात करना चाहेंगे, आपके ऊपर एक केस भी चल रहा है, सिम का केस चल रहा है, जिस तरीके से आप फर्जी सिम इस्तेमाल करने का, क्या कहेंगे?
फर्जी सिम का तो ऐसा होता है कि ये मान के चलिए यदि मैं फर्जी सिम इस्तेमाल कर रही हूँ तो मैं जिसके नाम पे कर रही हूँ उसको मेरे ऊपर एलिगेशन उठानी चाहिए, टेलीकॉम कंपनी को उठानी चाहिए। पर यहाँ पर सब कुछ न्याय, न्यायाधीश, न्यायपालिका सब हमारे जो अजय कुमार बिष्ट हैं, जो YOGI आदित्यनाथ कहे जाते हैं, उन्होंने सबका बीड़ा उठा लिया है। वो सब तरीके से अपने हिसाब से सबको हैंडल कर रहे हैं। हमारी न्यायपालिका ने मुझ पे कुछ एलिगेशन नहीं लगाया, उनकी तरफ से मेरे ऊपर ये केस लगाया गया कि ऋचा दुबे गलत सिम इस्तेमाल करें। और चार सीट में क्या है वो आप पढ़ के आप लोग खुद हंस दोगे।
अपराध क्या था? भाई और भतीजे से बात करती। यदि अपराधी हूँ, यदि मैं भाई भतीजे से बात कर रही हूँ तो मैंने बहुत बड़ा अपराध किया, ये तो पूरी दुनिया में सब कर रहे हैं, तो सबको सजा मिलनी चाहिए, वो मुझे भी सजा मिलनी चाहिए।
उस स्थिति में आप अब आ, क्या सोच रही हैं?
अब स्थिति में क्या सोच रही हूँ, मेरे साथ गलत हो रहा है। सबसे पहली बात तो है कि हम लोगों को हर तरीके से सताया जा रहा है। अब ये सरकार ये चाहती है कि ऋचा दुबे को किसी तरीके से मेरे पति का फेक इनकाउंटर करके उनको मार दिया गया, उनकी आवाज़ दबाई गई। सबसे पहली बात की विकास दुबे की, आप हमको एक बात बताइए, मैं एक बात पूछना चाहती हूँ, कसाब ने कितने लोगों का मर्डर किया था, पर सरकार ने उसको कितने दिन जिंदा रखा? और 10 लाख रुपए मैंने एक यूट्यूब चैनल में पढ़ा था, 10 लाख रुपए उसके महीने का खर्चा था। क्या विकास दुबे पे 5000 का खर्चा करके न्याय प्रतिक्रिया से उनको ये उनको 4 दिन बाद आप फांसी देते, पर न्याय प्रतिक्रिया से होती तो मैं भी सलूट मारती। मुझे अपनी हमारी सरकार ने खुद ही न्याय, खुद ही जुर्म, सब कुछ खुद ही सब कुछ किया। किसी की न्यायपालिका के प्रति उन्होंने सोचा ही नहीं कि न्याय भी कहीं से और भी हो सकता है।
आपने डेथ सर्टिफिकेट को लेकर अप्लाई जहाँ जहाँ किया, आपके पास के डॉक्यूमेंट होंगे, क्या आपने उस डॉक्यूमेंट्स को दिखाए?
देखिए, जहाँ जहाँ मैंने जहाँ जहाँ गई वहाँ वहाँ मैंने दिया, कई जगह मुझे स्लिप मिली, कई जगह नहीं मिली, मगर जहाँ जहाँ मैंने रजिस्ट्रियाँ करी हैं वो स्लिप मेरे पास हैं, उनके मैं आपको फ़ोटोकॉपी वो खींच के अभी आपको फ़ोटो दूंगी, आप अपने आज तक में देखा। देखिए, मैं सच्ची हूँ, मैं ऑनेस्ट हूँ, मैंने किसी के साथ ना गलत किया है। हमको विकास दुबे का परिवार होना, ब्राह्मण होने की सज़ा मिल रही है और हमारे बच्चों को साथ में हम लोगों को इतना दंश झेलना पड़ रहा है कि हमारी ज़मीनें, हमारी चीज़ें, मतलब हम लोगों को ये हो रहा है कि जैसे लगता है कि अब हम लोग को मर जाना चाहिए। हम लोग को पूरी तरीके से एक माफिया बदमाश घोषित किया जा रहा है, दरकिनारे कर दिया है हम लोग को। हम लोग कुछ कह ही नहीं सकते, हम बोल नहीं सकते, हम लोग को डरा रहे हैं, गुंडे भेज रहे हैं, मुँह नहीं खोलना है, तुम्हारा मुँह नहीं खुलना चाहिए। मेरे बच्चों को डराया जा रहा है, मेरे फ़ोन नंबर मांगे जाते हैं। मतलब देखिए हम लोगों के साथ कितना, हम लोग आज मैं मीडिया पे बोल इसलिए बोल रही हूँ कुछ दिन से कि मीडिया एक आम जनता की आवाज़ होती है। आप यदि मेरा साथ दो तो मेरी आवाज़ मिलेगी, मेरी जनता, मेरी न्यायपालिका सुनेगी ऋचा दुबे गलत नहीं है, या कोई मेरी क्रिमिनल हिस्ट्री हो तो आप बताइए।
तो आप आपको क्यों डराया जा रहा है, क्या वजह है,
बस आवाज़ मत खोलिए, मुंह मत खोलिए कि विकास दुबे के इनकाउंटर पे अब जब आपने खुद ही जाके संसद में पोर्टल में कह दिया ऋचा दुबे को कोई ऑब्जेक्शन नहीं है, ऋचा दुबे ने जब ऑब्जेक्शन न्यायपालिका को देने की कोशिश करी, कौन सी जांच लगी हुई थी, मैं तो चीज़ें भी भूल जाती हूँ।
किस चीज़ की?
अरे वी एस चौहान वाली जो जांच थी उसमें क्या कहते हैं, मैंने अपनी साक्ष्य पेश करे, ना मुझे बुलाया ना कुछ किया। यदि कभी सम्मन भी कभी पुलिस वाले लेके आए तो ये मानिए कि 2-3 मिनट 5 मिनट पहले वो आते थे। 5 मिनट पहले मैं कानपुर लखनऊ कैसे चली जाऊंगी, मेरे पास तो कोई गाड़ी घोड़ा भी नहीं है भैया। यदि मैंने कहीं अपना, यदि एक जगह भी स्टैंड लेने की कोशिश करी, बस उस जगह पे मेरे ऊपर केस लगा दिया गया, मुझे डराया धमकाया, मतलब हर तरीके से विकास दुबे का परिवार होने का तो दंश झेल रही हूँ और ब्राह्मण होने का भी दंश झेल रही हूँ।